Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ministry of health and family welfare ने ये बताया है कि यूजी की Counseling कब से स्टार्ट होगी। इसके साथ ही साथ एनएमसी ने भी एक नोटिस दिया है 113 न्यू medical Colleges के बारे में। इसमें कितने government Colleges ओपन होंगी, कितनी government seat ओपन होंगी और इस पर Cutoff पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, category wise Cutoff कितनी जा सकती है, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ministry of health and family welfare ने जो नोटिस दिया है इसमें Counseling कब से स्टार्ट होने की बात कही है। तो इस नोटिस में जुलाई थर्ड वीक में Counseling स्टार्ट होने की बात कही गई है। यूजी की Counseling यानी MBBS, bds, BSc Nursing की जो Counseling स्टार्ट होगी वो थर्ड जुलाई ऑफ 24 से स्टार्ट हो जाएगी। हमने भी प्रीवियस वीडियो में एटीन्थ जुलाई 24 ये पॉसिबिलिटी बताया था और उसी के नियर बाई ये स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। तो जैसे भी इसका शेड्यूल जारी होगा और Counseling स्टार्ट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। उससे पहले कल जो 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आएगा उसको देखने की जरूरत है पहले, अगर री नीट होता है, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि 50-50% चांस है री नीट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर री नीट होता है तो उसकी डेट हम आपको बता देंगे, अगर री नीट नहीं होता है तो Counseling की डेट जैसे ही पब्लिश होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और सुप्रीम कोर्ट का जो भी डिसीजन रहेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे इसके बारे में। तो अब बात करते हैं हम जो एनएमसी ने नोटिस दिया है 113 कॉलेजेस के बारे में। इसमें कहा है कि इसके बारे में फाइनल डिसीजन ले लिया गया है। हो सकता है इंस्पेक्शन कंप्लीट हो गया हो और कॉलेजेस इसमें अपील भी करे। अपील का मतलब ये होता है कि जो कॉलेज में कमियां होती हैं वो एमएआरबी को अपील करेगा और अपील करने के बाद में उनका री इंस्पेक्शन हो और उनको मान्यता मिल जाए, ऐसी भी कॉलेजें इसमें रह सकती हैं। ये 113 medical Colleges की लिस्ट है। अभी इनमें किन medical Colleges को परमिशन मिली है ये नहीं दिखाया गया है। हो सकता है इनका री इंस्पेक्शन या फाइनल होने के बाद में ये दिखाया जाए कि इतनी medical Colleges को परमिशन मिल गई है। हालांकि ये इसमें अभी जो एनएमसी की वेबसाइट है उसमें पुराने medical college ही 706 medical Colleges शो हो रहे हैं। तो अभी इसको अपडेट नहीं किया है कि कितने इन 113 medical Colleges में सीटें इंक्रीज होंगी और इनमें किन किन को अप्रूवल मिली है। तो ये आप लिस्ट देख सकते हैं, ये 113 medical Colleges की वो लिस्ट है जो इन कॉलेजेस ने अप्लाई किया था। अब इनमें कितने कॉलेजेस को एनएमसी ने परमिशन दी है या फिर कितनी medical Colleges का री इंस्पेक्शन होगा ये तो आने वाले समय में ही पता लगेगा, लेकिन ये एक दो दिन में ही पता लग जाएगा। अब क्या इसकी Cutoff रह सकती है, तो Cutoff देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो इसमें टोटल 113 medical Colleges में जो परमिशन मिल सकती है वो government medical college यानी कि government को 55 government medical college को इसमें परमिशन मिल सकती है। अप्रोक्स 55 government medical college को परमिशन मिल सकती है। इसमें टोटल seat इस बार 700 टोटल government seat ये इंक्रीज हो सकती है ऑल इंडिया के लिए। अब जब 700 सीट्स इंक्रीज होंगी तो 1000 seats near by government seats increase होने की पॉसिबिलिटी है। तो जब 1000 seat इंक्रीज होंगी तो जो टोटल seat इंक्रीज होंगी वो इस बार हो जाएंगी, वो all india quota के लिए टोटल 11,000 सीट्स इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी, यानी कि ये टोटल सीट्स होने की पॉसिबिलिटी है। इसमें 1000 इंक्रीज होकर के 11,000 all india quota के लिए government सीट्स होने की पॉसिबिलिटी है। अब एक बार all india quota की Cutoff देखें तो ये Cutoff मैंने पहले भी प्रेडिक्ट कर रखी है और यह Cutoff जाने की पॉसिबिलिटी है। बात करें यूआर ओबीसी की तो जब टोटल 11,000 सीटें रहेंगी all india quota के लिए तो ये पच्चीस हजार पांच सौ ऑल इंडिया रैंक तक Cutoff जा सकती है और ये लास्ट 26,000 तक भी Cutoff जा सकती है। लेकिन ये पूरी पॉसिबिलिटी लग रही है कि 655 वाले सभी कैंडिडेट्स को यहाँ seat मिल जाएंगी। हो सकता है कुछ एक 654 वाले Marks वाले कैंडिडेट को भी यहाँ seat मिल जाए, लेकिन 655 जो Marks हैं उन कैंडिडेट को seat मिल सकती है, यहां पर मिलने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। ये 25,500 से लेकर के 26,000 तक रैंक को, ऑल इंडिया रैंक को seat मिल सकती है। इसमें ईडब्ल्यूएस सत्ताईस हजार चार सौ, एससी कैटेगरी एक लाख चालीस हजार और एसटी कैटेगरी एक लाख पिचानवे हजार। यानी Marks की बात करें तो EWS six fifty two, SC five hundred fifty, ST five hundred ten. तो ये उस कंडीशन में है कि 7000 government की seat बढ़ेंगी। अगर इससे ज्यादा seat बढ़ती है तो ये Cutoff डाउन भी जा सकती है और इससे कम seat बढ़ने की पॉसिबिलिटी नहीं है। 7000 seat से कम होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। अगर 7000 सीट्स अगर आती हैं तो ऑल इंडिया में ये जो सीटें हैं वो 1000 आ सकती हैं और ये आपकी Cutoff रह सकती है इसमें, जो मैंने पहले ही प्रेडिक्ट कर दी थी आपको। वो अब बात करते हैं हम, ये जो मेन रहेगा वो 8 जुलाई यानी कल सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के ऊपर रहेगा कि क्या Counseling होगी या फिर रीनीट होगी। ये तो 8 जुलाई को जब डिसीजन आएगा सुप्रीम कोर्ट का तभी हमें पता चल पाएगा और ये ज्यादा दूर नहीं है, ये कल की ही सुनवाई है और कल 31 नंबर पर ये केस लिस्टेड है। टोटल 24 केसेज लगे हैं और सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच में ये केस लगा हुआ है। तो कल देखते हैं, कल ही हो सकता है इसका डिसीजन आ जाए। अगर डिसीजन भी नहीं आता है तो हमारे को मालूम चल जाएगा कि ये क्या हो सकता है, केस किस तरफ में जा रहा है। अगर आपको Counseling के बारे में जानकारी लेना है तो इसमें हमारी all India quota, state quota और ayush वेटनरी की बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स का लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऑल इंडिया की बुक की खासियत यह है कि इसमें category wise Cutoff दी गई है, जिसमें आप ऑल इंडिया रैंक देख के ये Idea लगा सकते हैं कि पिछली बार कितनी ऑल इंडिया रैंक पर कौन सी कॉलेज मिला था और इस बार आपकी ऑल इंडिया रैंक कितनी आ रही है। सेम मिलने की पॉसिबिलिटी है, जिस ऑल इंडिया रैंक पे पिछली साल मिला था इस बार भी मिलने की पॉसिबिलिटी है। अब हम देखते हैं यहाँ पर 15% all india quota की पूरी जानकारी है, AIIMS, JIPMER, DU, ESIC सारे के बारे में इसमें जानकारी है, राउंड वाइज Cutoff है, चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस करनी है, बॉन्ड की डिटेल है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। तो इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दिखाई गई है जिससे आप अपने, अ, मनचाही कॉलेज की चॉइस कर सकते हैं, ये देख के कि कौन सा टॉप कॉलेज है और कौन सा डाउन कॉलेज है। अब इसमें फ्लो चार्ट से Counseling प्रोसेस को समझाया गया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में सारी फैसिलिटी दी गई है। ये जो सेम फैसिलिटी है स्टेट वाइज Cutoff के बारे में, fees के बारे में, चॉइस लिस्ट के बारे में, हर एक स्टेट का Counseling प्रोसीजर अलग है उसके बारे में समझाया गया है। अ, कॉलेज कैसे प्रेफरेंस करना है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है। ऐसे ही ayush वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी दे रखी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप विजिट करेंगे तो ये तीन बुक्स का लिंक दिया गया है, all India, state, ayush veterinary. जो जानकारी आप लेना चाहते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप मोर पर यहाँ क्लिक करेंगे इस प्रकार का ऑप्शन आएगा तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट chopra education dot in से भी आप ये लिंक दिए गए हैं ये डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको Counseling के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो जैसे ही ये शेड्यूल जारी होगा हम आपको बता देंगे कल का डिसीजन क्या रहेगा, उसके बारे में हम आपको जानकारी दे देंगे और इसमें ये, अ, कितनी seat इंक्रीज होती है उसके बारे में भी हम आपको समय-समय पर ये जानकारी देते रहेंगे। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।